ओम शांति। आज 12 मई 2023 है। आज हम बात करेंगे दो विशेष गुणों के बारे में, संतुष्टता और सरलता। दोनों हमारे जीवन में कितना महत्व रखते हैं और दोनों के समावेश से हमारे जीवन कितने महान बन जाते हैं। आइए सुनते हैं आज का Slogan. संतुष्टता और सरलता का संतुलन रखना ही श्रेष्ठ आत्मा की निशानी है। संतुष्टता सर्वश्रेष्ठ गुण है, क्योंकि जहाँ संतुष्टता है वहाँ सर्व बाकी गुण ऑटोमेटिकली आ जाती हैं। संतुष्टता कैसे आते हैं? जब आत्मा अंदर से प्राप्ति संपन्न की अनुभूति करती है तो अंदर से संतुष्टता का अनुभव होता है, अंदर से संतुष्ट हो जाते हैं। अर्थात जब आत्मा तृप्त होती है, भरपूर होती है, तो उसकी निशानी के रूप में बाहर से संतुष्ट नजर आते हैं और अंदर से भी संतुष्ट होते हैं। संतुष्ट आत्मा स्वयं के पुरुषार्थ से संतुष्ट होते हैं, स्वयं के सेवा से संतुष्ट होते हैं और संबंध संपर्क से अर्थात अन्य आत्माओं से भी संतुष्ट होते हैं। संतुष्ट आत्मा हर, हर चीज़ में, किसी भी बात में सहजता से सहन कर पाते हैं और समा भी पाते हैं। क्यों? क्योंकि अंदर से भरपूर होने के कारण से वे स्थिर है, अचल अडोल है, उसे कोई डिस्टर्ब नहीं कर सकते, अंदर से अति शांत होते हैं। दूसरा गुण है सरलता। सरलता भी एक महान और एक श्रेष्ठ गुणों में से है। सरलता आती है सत्यता से। जब अंदर दिल स्वच्छ हो, साफ हो, पवित्र हो, तो सरलता ऑटोमेटिकली आती है, क्योंकि अंदर में किसी के भी प्रति कोई बात के लिए कोई खोट नहीं है। इसीलिए सरलता ऑटोमेटिकली सत्यता की धारणा से आती है। सरल आत्मा रियल गोल की तरह अपने स्वभाव को, अपने संस्कार को बहुत ही जल्दी मोल कर पाते हैं। वे हर आत्मा के साथ एडजस्ट होकर के चल पाती है। तो ये है सरल आत्मा की विशेषता, सरलता के गुण की महानता।
अब इन दोनों गुणों को हम संतुलित रूप से अपने जीवन में धारण कैसे करें? दोनों गुणों का संतुलन रखना इसको कहा जाता है, किसको कहा जाता है? वास्तव में देखें तो संतुष्टता का अर्थ है स्थिरता, अचल अडोल, और सरलता का अर्थ है परिवर्तन शक्ति, अपने आप को मोल्ड कर पाने की क्षमता। तो आत्मा कब और किस समय अपने आप को परिवर्तन करना है और कब और किस समय अपने आप को स्थिर और अचल अडोल रखना है, दोनों बातों का संतुलन रखना ये दोनों गुणों के संतुलन रखने के समान है। कई बार हम अपने आप से, अपने सेवा से इतने संतुष्ट होते हैं कि कोई नई चेंज, नया परिवर्तन हम एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। जो है जैसा है वो सब अच्छा है, सब संतुष्ट है, स्वयं भी संतुष्ट, सब भी संतुष्ट, कुछ नया चैलेंज लेने को हम स्वीकार नहीं कर पाते हैं। इसीलिए कहा सरलता के साथ संतुलन। सरलता अर्थात उन परिस्थिति को, उस नई चीज़ को एक्सेप्ट करना, अपने आप को ऐसा परिवर्तन करना, अपने आप को ऐसा मोल करना जो नई चीज़ को अपने जीवन में शामिल कर पाए, तभी तो हम श्रेष्ठ आत्मा बन पाएंगे। तो ऐसे ही दोनों ही गुणों का हम संतुलन रखें और अपने आप को श्रेष्ठ बनाते जाएं। ओम शांति।